क्लास थर्ड में आपकी स्मृति मैम आज आपको अध्याय सिक्स मौसम पढ़ाने जा रही हूँ। प्रस्तुत पाठ में हमारे देश के विभिन्न मौसमों के बारे में जानकारी दी गई है। भारतवासी वर्ष में कई मौसमों का आनंद उठाते हैं। यानी इस कहानी में हमारे देश के जितने भी मौसम हैं उनके बारे में जानकारी दी गई है। जो हमारे भारतवासी हैं वर्ष में कई मौसमों का आनंद उठाते हैं। विश्व में हमारा देश भारत की भारत ही एक ऐसा देश है जहाँ सर्दी, गर्मी और बरसात ये तीन मौसम समान रूप से रहते हैं। मौसम सदा अस्थिर होता है, वह बदलता रहता है। यानी इस पूरे संसार में हमारा देश जो भारत है वही एक ऐसा देश है जहाँ सर्दी, गर्मी, बरसात ये तीन मौसम समान रूप से रहते हैं और मौसम सदा अस्थिर होता है, एक जैसा नहीं होता, वह बदलता रहता है। पूरे वर्ष में मौसम सर्दी, गर्मी और बरसात के रूप में बदलता रहता है। यानी पूरे वर्ष, पूरे साल जो मौसम होता है, जो सीजन होता है, वह सर्दी, गर्मी और बरसात के रूप में बदलता रहता है। सर्दी का मौसम, यह मौसम नवंबर से प्रारंभ सॉरी आरंभ होता है। इस मौसम में रातें बड़ी और दिन छोटे होते हैं। सर्दी अधिक पड़ती है। कभी-कभी शीतलहर के कारण मनुष्यों और पशु पक्षियों को बड़ा कष्ट उठाना पड़ता है। कितने ही प्राणी सर्दी से मर जाते हैं। इस मौसम में बर्फ और पाला भी पड़ता है। फरवरी तक सर्दी प्रायः समाप्त हो जाती है। ठंड के बचने के लिए सॉरी ठंड से बचने के लिए लोग गर्म और ऊनी कपड़े पहनते हैं और गर्म पेय पदार्थ पीते हैं। यानी सर्दी का मौसम, सर्दी का मौसम कब आता है? देखिए, यह मौसम नवंबर से शुरू होता है और इस मौसम में जो रातें होती हैं वो बड़ी होती हैं और दिन छोटे होते हैं और सर्दी भी अधिक पड़ती है। कभी-कभी शीतलहर यानी ठंडी हवाएं चलती हैं जिसके कारण मनुष्य और पशु पक्षियों को काफी कष्ट उठाना पड़ जाता है और इस शीतलहर से, इन ठंडी हवाओं से प्राणी सर्दी से मर भी जाते हैं। इस मौसम में बर्फ और पाला भी पड़ता है। फरवरी तक सर्दी प्रायः समाप्त हो जाती है और ठंड से बचने के लिए लोग इस मौसम में गर्म कपड़े और गर्म और ऊनी कपड़े पहनते हैं और गर्म पेय पदार्थ पीते हैं। अब आइए गर्मी का मौसम। मार्च महीने से गर्मी धीरे धीरे आरंभ हो जाती है। मई व जून में कड़ाके की गर्मी पड़ती है। इस मौसम में पश्चिम की ओर से गर्म हवाएं चलती हैं जिन्हें लू कहा जाता है। इसमें पेड़ पौधे, जीव जंतु आदि आदि मुरझा जाते हैं। नदी, कुओं और तालाबों का पानी सूख जाता है। लोग गर्मी से बेचैन हो जाते हैं। शरीर से पसीना निकलता है। इस मौसम में लोग सूती व हल्के कपड़े पहनते हैं।
ठंडा पेय पदार्थ पीते हैं और हवा में बैठना पसंद करते हैं। अब देखिए गर्मी के मौसम में की शुरुआत कहाँ से होती है और क्या-क्या इफ़ेक्ट पड़ते हैं। तो जो गर्मी का मौसम होता है वो मार्च के महीने से शुरू हो जाता है और मई जून जून में बहुत अधिक गर्मी पड़ती है। और इस मौसम में पश्चिम की ओर से गर्म हवाएँ चलती हैं, यानी जो हमारा पश्चिम एरिया है वहाँ से गर्म हवाएँ चलती हैं, जिन्हें लू कहा जाता है। यानी पश्चिम की ओर से जो गर्म हवाएँ आती हैं उन्हें क्या कहा जाता है? लू कहा जाता है। और इस लू के कारण पेड़ पौधे, जीव जंतु ये सब मुरझा जाते हैं। नदी, कुओं और तालाबों का पानी भी सूख जाता है। लोग गर्मी से बेचैन हो जाते हैं और शरीर से पसीना निकलता है। इस मौसम में लोग सूती व हल्के कपड़े पहनते हैं और ठंडा पेय पदार्थ पीते हैं और हवा में बैठना पसंद करते हैं। अब आइए बरसात का मौसम। बरसात का मौसम, यह मौसम प्रायः जुलाई से आरंभ हो जाता है। आसमान में काले बादलों की घटाएँ दिखाई देने लगती हैं। उत्तर से आने वाली मानसूनी हवाएँ चलती हैं। अगस्त के महीने में भारी वर्षा होने लगती है। बरसात आने पर किसान प्रसन्न होकर खेती करते हैं। लोगों को गर्मी से छुटकारा मिलता है। कभी-कभी अधिक वर्षा से बहुत ज़्यादा हानि भी हो जाती है। नदी नाले पानी से भर जाते हैं। भीषण बाढ़ आ जाती है। सभी पशु प्राणी परेशान हो जाते हैं। कितने ही लोगों की मृत्यु हो जाती है। फ़सलें नष्ट हो जाती हैं। मकान गिर जाते हैं। इस मौसम में लोग छाते लेकर व बरसाती कपड़े पहनकर निकलते हैं। तो देखिए बरसात के मौसम में क्या-क्या होता है। बरसात, यह मौसम प्रायः कब से शुरू होता है? जुलाई से। और इस मौसम में क्या होता है कि आसमान में काले काले बादल बादल बादलों की घटाएँ दिखाई देने लगती हैं। और उत्तर से जो मानसूनी हवाएँ चलती हैं वो चलना शुरू हो जाती है। अगस्त के महीने में वर्षा भी बहुत ज़्यादा होती है। बरसात आने पर किसान प्रसन्न हो जाते हैं क्योंकि उन्हें खेती करना होता है और बरसात नहीं होगी तो भाई अच्छी फ़सल नहीं उगती है। लोगों को गर्मी से छुटकारा भी मिल जाता है। कभी-कभी बहुत ज़्यादा वर्षा होती है तो हानि भी उठानी पड़ जाती है। जैसे कि नदी नाले पानी से भर जाते हैं, भीषण बाढ़ आ जाती है, सभी पशु प्राणी परेशान हो जाते हैं, कितने ही लोगों की मृत्यु हो जाती है, फ़सलें भी नष्ट हो जाती हैं। यानी बाढ़ आने से, ज़्यादा वर्षा होने से बाढ़ वगैरह आती है तो इससे काफ़ी ज़्यादा हानियाँ भी हो जाती हैं, बड़े-बड़े मकान भी गिर जाते हैं। इस मौसम में लोग छाते लेकर व बरसाती कपड़े पहनकर निकलते हैं। इस प्रकार तीनों मौसम से कुछ लाभ और हानियाँ हैं, लेकिन इनका बारी-बारी से आना भी ज़रूरी है। यानी ये तीनों मौसम से हमें कुछ लाभ तो कुछ हानियाँ भी मिलती हैं, लेकिन इनका बारी-बारी आना भी ज़रूरी है। इनके आने से ही हमारे मौसम पर जो परिवर्तन होता है, जो पैदावार होती है, ये इन मौसमों।